Viral hit episode number two. इस एपिसोड की शुरुआत पाको से होती है। पाको स्कूल में फिर से लाइव स्ट्रीम कर रहा होता है। पाको अपनी लाइव स्ट्रीम पर स्नैपर और हॉबिन के बारे में बात कर रहा होता है, जिससे वो और ज्यादा लोगों को अपने चैनल की तरफ अट्रैक्ट कर सके। पाको कहता है, ये दोनों कितने ज्यादा वायरल हो चुके हैं, पर ये दोनों मेरी क्लास में ही पढ़ते हैं। पाको को ऐसा करते हुए देखकर स्नैपर और हॉबिन सोचते हैं कि पाको उनकी पॉपुलैरिटी का अकेले ही फायदा उठा रहा है। इसके बाद स्नैपर हॉबिन को पाको से पंगा लेने के लिए कहता है, जिससे उन्हें अपने चैनल के लिए एक और वीडियो मिल जाए। पर हॉबिन अभी इसके लिए रेडी नहीं होता। आगे पाको अपनी लाइव स्ट्रीम को एंड में फिर से लोगों को एक पीसी गिव अवे करने की बात कहता है। ये सुनकर हॉबिन बीच में बोल पड़ता है और कहता है, ये सब एक स्कैम है। पाको को केवल कैमरे के सामने अच्छे बनने का नाटक करता है, ये असलियत में बहुत ही ज्यादा बेकार इंसान है। इसके बाद हॉबिन अपनी शर्ट निकाल कर कहता है, मेरी बॉडी पर जितने भी चोट के निशान है ये बस पाको की वजह से ही है। हॉबिन ये सब बोलते हुए सोचता है, मुझे पता है मेरी बहुत जोरों से पिटाई होने वाली है, पर मैं अगर ऐसे करके पैसे कमा सकता हूँ तो क्यों नहीं। हॉबिन की बातें सुनकर बाकी के स्टूडेंट की भीड़ लग जाती है। स्नैपर सोचता है, पाको के व्यूअर भी हमें देख रहे हैं, इसके बाद वो सभी व्यूअर्स हमारे चैनल पर आ जाएंगे। हॉबिन की बातें सुनकर पाको बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है, पर पाको हंसते हुए कहता है, तुम्हें क्या लगा था तुम मुझे एक्सपोज कर दोगे? तुम्हारे ये सब बोलने से पहले ही मेरे फोन की बैटरी डेड हो गई थी और मेरा फोन बंद हो गया था। ये सुनते ही हॉबिन के होश उड़ जाते हैं। इसके बाद पाको हॉबिन को पीटना चालू कर देता है, पर हमें पता चलता है कि स्नैपर भी अपने चैनल से लाइव स्ट्रीम कर रहा होता है और हॉबिन और पाको की वीडियो लाइव चल रही होती है। पाको को हॉबिन की पिटाई करते हुआ देखकर लोगों को पाको की असलियत पता चल जाती है। इसके साथ ही में स्नैपर और हॉबिन के चैनल पर सब्सक्राइबर बढ़ते ही जा रहे होते हैं। हॉबिन सोचता है, क्या मार खाकर मोटा पैसा छाप सकते हैं? क्या लोग सही में किसी लड़के को पिटता हुआ देखना चाहते हैं? मुझे मोटा पैसा कमाना है, इसके लिए इन वीडियोस का चलना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सोचो अगर कमजोर लड़का बुली से पिटने की जगह उनसे लड़ना शुरू कर दे तो ये वीडियोस कितना ज्यादा वायरल हो जाएंगी। ऐसा सोचकर हॉबिन लड़ने के लिए रेडी हो जाता है। हॉबिन को ऐसा देखकर स्नैपर सोचता है, आखिर हॉबिन में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई? अगर हॉबिन चुपचाप मार खा लेता तो ये बहुत जल्दी खत्म हो जाता। हॉबिन भी सोचता है, ये सब खत्म क्यों नहीं हो रहा है, कोई तो कुछ कर नहीं रहा है, मैं भी अब पीछे नहीं हट सकता हूँ। हॉबिन पाको को देखकर और ज्यादा डर जाता है। हॉबिन सोचता है, पाको की बॉडी तो देखो और मुझे देखो, हम दोनों में कितना ज्यादा अंतर है। जैसे मूवीज में होता है, एक लड़का बुली को मारने लगता है, क्या मैं भी वैसा ही करूं या फिर मुझे भी माफी मांग लेनी चाहिए? हॉबिन ये सब सोच ही रहा होता है, तभी पाको कहता है, आखिर तू इतना क्या सोच रहा है, शायद इसीलिए तेरी माँ को कैंसर हो गया है। पाको की बात सुनकर हॉबिन ट्रिगर हो जाता है और याद करता है कि पाको ने पहले भी उसकी माँ का मजाक उड़ाया था। पाको मेरी माँ का मजाक नहीं उड़ा सकता है।
ऐसा सोचते हुए हॉबिन पाकुगो पर हमला कर देता है। ये देखकर पूरी क्लास चौंक जाती है। यूट्यूब पर भी लोग कमेंट्स में हॉबिन की तारीफ करने लगते हैं, पर पाकुगो हॉबिन की तुलना में बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग और भारी होता है। इसकी वजह से हॉबिन के हमले का पाकुगो पर बिल्कुल भी असर नहीं होता। इसके बाद पाकुगो हॉबिन को उठाकर जमीन पर पटक देता है। हॉबिन सोचता है, जब मैं स्नैपर से लड़ा था तब ये बहुत आसान लग रहा था, पर अब मुझे समझ आया कि एक असली फाइट कैसी होती है। अब सब कुछ खत्म हो गया है। पर तभी पाकुगो हॉबिन के ऊपर आ जाता है और उसे पंच मारने की कोशिश करता है। तभी क्लास का एक और लड़का पाकुगो से कहता है, क्या तुम शोर कम कर सकते हो? मैं यहाँ पर सोने की कोशिश कर रहा हूँ। उस लड़के की बात सुनकर पाकुगो भड़क जाता है और उसकी तरफ देखते हुए कहता है, तू चुपचाप जाकर घर पे क्यों नहीं सोता है? हमें पता चलता है कि ये लड़का एम एम ए बॉक्सिंग का सुपरस्टार होता है। इसका नाम मुन शियोंग किम होता है। जैसे ही पाकुगो किम को देखता है उसकी पतलून ढीली हो जाती है। किम पाकुगो को वार्निंग देते हुए कहता है, अगली बार अपना मुंह संभाल कर बात करना। ऐसा बोलकर किम फिर से सो जाता है। किम को देखकर हॉबिन सोचता है, मेरी क्लास में एक ऐसा भी लड़का है जिसके दो तीन शब्द बोलने से ही पूरा माहौल शांत हो जाता है, मुझे ये पता तो नहीं था। आगे पाकुगो भी चुपचाप वहां से चला जाता है। स्नैपर हॉबिन को देखकर सोचता है, जब तुम पाकुगो के सामने खड़े हुए थे तो बहुत ही कूल लग रहे थे, इससे हमें बहुत सारे फैन मिल गए। यूट्यूब पे सभी लोग हॉबिन की बहादुरी की तारीफ कर रहे होते हैं। आगे जब पाकुगो घर पहुंचता है तो वो अपना फोन चार्ज पर लगा देता है। तब उसे पता चलता है कि हॉबिन और उसकी वीडियो वायरल हो गई है और अब लोगों को उसकी सच्चाई पता चल गई है। इसके बाद लोग पाकुगो से नफरत करना चालू कर देते हैं। दूसरी तरफ हॉबिन भी अपने घर पर नहा रहा होता है। हॉबिन सोचता है, मैं शिकारी नहीं हूँ, मैं एक शिकार हूँ। मैंने कभी ऐसा नहीं चाहा था, पर लोगों ने मुझे ऐसा बना दिया। पर मैं अभी बहुत कूल लग रहा हूँ क्योंकि मैंने पाकुगो की असलियत लोगों के सामने ला दी है। आगे हमें पता चलता है कि पाकुगो और हॉबिन की वीडियो इतनी ज्यादा वायरल हो जाती है कि यूट्यूब पर वीडियो ट्रेंडिंग में चली जाती है। पाकुगो अपनी इमेज सुधारने के लिए वीडियो में लोगों से माफी मांगता है, पर वीडियो खत्म होने से पहले ही वो अपने दोस्त से कहता है, मेरी ऑडियंस तो चूतिया है, मेरे झूठी माफी मांगने पर ये लोग बड़े ही जल्दी बेवकूफ बन जाएंगे। ये सुनकर जनता और ज्यादा भड़क जाती है। लोग पाकुगो के पुराने वीडियो पर जाकर उसके गिव अवे वाले स्कैम का भी पर्दाफाश कर देते हैं। इसके बाद पाकुगो के सब्सक्राइबर्स गिरना शुरू हो जाते हैं। पाकुगो का चैनल भी डेड हो जाता है। जब कोई नीचे गिरता है तो उसकी जगह पर कोई दूसरा ऊपर उठता है। इसी कहावत का असर हॉबिन पर होता है। पाकुगो की जगह पर हॉबिन का चैनल ऊपर उठ रहा होता है। आगे हॉबिन और स्नैपर अपने चैनल पर कंटेंट की बातें कर रहे होते हैं। स्नैपर कहता है, हम अपने चैनल पर केवल फाइट्स की वीडियो ही डालेंगे, पर उसके साथ एक दिक्कत है, हमें पैसे व्यूज से नहीं मिलते बल्कि वीडियो के ऊपर चलने वाले एड से मिलते हैं। वीडियो जितनी ज्यादा लंबी होगी उस पर उतने ही ज्यादा एड्स होंगे, पर तुम एक असली फाइट में एक मिनट भी नहीं टिक सकते हो, तो मैं कम से कम तीन मिनट तक लड़ना ही होगा, तब जाके हम वीडियो पर कुछ पैसे कमा सकेंगे, वरना हमारा चैनल खत्म हो जाएगा। अगले सीन में रात हो जाती है। हॉबिन स्नैपर की बात के बारे में सोच रहा होता है। हॉबिन सोचता है, मुझे कैसे भी करके स्ट्रांग बनना होगा। इसके बाद हॉबिन इंटरनेट पर स्ट्रांग बनने के बारे में सर्च करता है। इसमें सबसे पहले जिम जाकर बॉडी बनाने के उपाय आते हैं, पर हॉबिन कहता है इसमें बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, मेरे पास इतना ज्यादा समय नहीं है। इसके बाद हॉबिन कराटे, जूडो, रेसलिंग सबके बारे में सर्च करता है, पर सभी को सीखने में बहुत ही ज्यादा टाइम लगेगा। हॉबिन सोचता है मुझे खुद से ही कुछ सीखना होगा। इसके बाद हॉबिन यूट्यूब पर कुछ सर्च करने की कोशिश कर रहा होता है, पर गलती से कुछ और टाइप हो जाता है, जिसकी वजह से हॉबिन के सामने एक चैनल आ जाता है। चैनल का नाम होता है हाउ टू फाइट, जिस पर फाइट की स्पेलिंग गलत होती है और तो और उस चैनल के सब्सक्राइबर्स भी जीरो होते हैं। हॉबिन जैसे ही चैनल को देखता है, हमें पता चलता है कि उस चैनल पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी होती हैं, जिसमें एक इंसान लोगों को लड़ना सिखा रहा होता है और उसने अपने मुंह पर एक मुर्गे का मास्क लगा रखा होता है। हमें इस इंसान का नाम समदक बताया जाता है। हॉबिन उस चैनल पर वीडियो बड़े ही ध्यान से देखने लगता है। समदक वीडियो में लड़ने के रूल्स बताता है। समदक कहता है अगर तुम अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकते हो तो तुम लड़ाई में हार जाओगे। तुम्हें अपने इमोशंस को कंट्रोल करना सीखना होगा। अगर तुम्हारा अपोनेंट भी अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाता है तो तुम्हारे जीतने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। आगे वीडियो में समदक एक टेक्निक सिखाता है जिसमें वो बिना हर्ट हुए मार खाने के बारे में बताता है। समदक की बातें सुनकर हॉबिन सोचता है ऐसा हो ही नहीं सकता, ये भी जरूर कोई एक स्कैम वीडियो ही है जिससे लोगों को बेवकूफ बनाकर पैसा कमाया जा रहा है। ऐसा सोचकर हॉबिन वीडियो को इग्नोर कर देता है और जाकर सो जाता है। अगले दिन हॉबिन अपने कैफे में जाता है और अपनी जॉब से रिजाइन कर देता है। हॉबिन सोचता है मैं ऐसे काम करके अपनी माँ के इलाज का खर्चा नहीं निकाल सकता हूँ, मुझे कोई तरीका ढूंढना होगा जिससे मैं ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा सकूं। हॉबिन के छोड़ने की बात सुनकर कैफे के बाकी मेंबर्स भी आपस में ये बात डिस्कस कर रहे होते हैं, जिससे बोमी भी ये बात सुन लेती है। कैफे का ऑनर हॉबिन से कहता है अब तुम फेमस हो गए हो, इसीलिए तुम यहाँ पर जॉब छोड़ रहे हो, शायद मुझे भी यूट्यूब पर कुछ ट्राई करना चाहिए। यूट्यूब का नाम सुनते ही हॉबिन गुस्से में आ जाता है, जिससे कैफे का ऑनर डर जाता है। आगे वहाँ पर बॉमी आ जाती है। बॉमी हॉबिन से कहती है मुझे नहीं पता था कि पाको इतना बुरा है, इसीलिए तुम्हारा शुक्रिया। क्या मुझे तुम्हारा नंबर मिल सकता है? तुम यहाँ पर जॉब छोड़ रहे हो तो हम अब नहीं मिल पाएंगे। बोमी को खुद हॉबिन का नंबर मांगते हुए देखकर कैफे ऑनर भी दुखी हो जाता है। आगे हॉबिन और बॉमी चैट पर बात कर रहे होते हैं। हॉबिन को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा होता है कि ये सब रियल है। आगे स्नैपर आकर हॉबिन को बताता है कि हमारे चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर्स पूरे हो चुके हैं। तुम शायद दुनिया में अकेले ऐसे साधारण इंसान हो जिसके बस दो वीडियो में ही एक लाख सब्सक्राइबर्स हो गए। एक एवरेज सेलिब्रिटी के लिए भी ये सब करना बहुत बड़ी बात होती है। आगे स्नैपर हॉबिन से पूछता है क्या तुमने कुछ सोचा है कि हम लड़ाई को तीन मिनट से ज्यादा कैसे खींचेंगे? इस पर हॉबिन समदक की बात को याद करता है, पर हॉबिन को समदक की बात पर भरोसा नहीं होता। हॉबिन स्नैपर से हिचकिचाते हुए कहता है मैं अभी इस बारे में research कर रहा हूँ। इस पर स्नैपर कहता है अगर तुमने थोड़ी सी भी देर की तो ये सुनहरा अवसर हमारे हाथों से निकल जाएगा, हमें इसका फायदा उठाना चाहिए। इस पर हॉबिन कहता है आखिर फेमस होने से क्या ही हो जाएगा। तभी वहाँ पर हॉबिन की क्लासमेट रूमी आ जाती है, जो एक ब्यूटी चैनल चलाती है। वो हॉबिन से कॉलेब करने के लिए कहती है, जिस पर हॉबिन और स्नैपर दोनों तुरंत ही हाँ कर देते हैं। रूमी कहती है, मुझे तो पाको को शुरुआत से ही पसंद नहीं था, मैं अब से उसके साथ वीडियो नहीं बनाऊंगी। रूमी ये सब बात कर रही होती है, तभी वहां पर पाको आ जाता है। पाको गुस्से में हॉबिन से कहता है, तुम्हारी वजह से मेरा चैनल बर्बाद हो गया है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। पाको को गुस्से में आता हुआ देखकर हॉबिन को समदक की बात याद आ जाती है। आगे पाको हॉबिन पर हमला शुरू करता है। हॉबिन समदक की बात याद करता है, अगर तुम अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं कर सकते हो तो तुम कोई भी लड़ाई नहीं जीत पाओगे। पाको बार बार हॉबिन पर हमला करता है, पर हॉबिन हर बार बच जाता है। हॉबिन सोचता है, समदक की बात एकदम सही थी, अगर मुझे लड़ना है तो मुझे समदक की दूसरी वीडियो भी देखनी चाहिए। ऐसा सोचकर हॉबिन पाको के सामने खड़ा हो जाता है। पाको हॉबिन को मारने के लिए अपना पंच लेकर आता है, पर स्नैपर फिर से पाको की वीडियो बना रहा होता है। ये देखकर पाको रुक जाता है। पाको गुस्से में कहता है, तुम देखना मैं तुमसे इसका बदला जरूर लूंगा। ऐसा बोलकर पाको वहां से चला जाता है। पाको के जाते ही स्नैपर चैन की सांस लेता है। स्नैपर हॉबिन से कहता है, तुम्हें मुझे शुक्रिया बोलना चाहिए, मैंने तुम्हारी जान बचाई है। हम देखते हैं कि हॉबिन बहुत ही ज्यादा शौक होता है। हॉबिन सोचता है कि समदक की बताई हुई सारी बातें एकदम सही जा रही हैं, आखिर ये समदक कौन है? अगले सीन में हम देखते हैं कि हॉबिन स्नैपर का इंतजार कर रहा होता है। हॉबिन सोचता है, हमें चैनल के कंटेंट के बारे में कुछ तो करना ही होगा, हम ऐसे ही किसी भी गुंडे की वीडियो बनाकर नहीं डाल सकते हैं। इसके बाद टाइम पास करने के लिए हॉबिन बॉमी से बात करने लगता है। लगातार तीन दिन से चैट करने के बाद बॉमी हॉबिन से कॉल पर बात करने के लिए कहती है। ये सुनते ही हॉबिन सातवें आसमान पर चढ़ जाता है। तभी वहां पर दो लोग आ जाते हैं जो शुरुआत में हॉबिन के फैन होने का नाटक करते हैं और हॉबिन से मिलते हैं और पूछते हैं, तुम कितना कमा लेते हो? हॉबिन कहता है कि अभी मैंने कुछ कमाया ही नहीं है। इसके बाद वो हॉबिन को कोपची में ले जाकर सामान लूटने लगते हैं। हॉबिन के पास कुछ भी नहीं होता। स्नैपर हॉबिन को बचाने की कोशिश करता है, पर चोर आसानी से स्नैपर को पीट देता है। आगे चोर हॉबिन का फोन लेकर कहता है, अगर मैंने फोन छोड़ दिया तो तुम पुलिस को बुला लोगे। ऐसा बोलकर चोर वहां से चले जाते हैं। हॉबिन सोचता है, मेरे फोन में भूमि का नंबर था, मैं इसके लिए मर भी सकता हूँ। आगे हमें पता चलता है कि स्नैपर ने फिर से लाइव स्ट्रीम चालू की होती है। हॉबिन के फैंस हॉबिन को लड़ने के लिए कह रहे होते हैं। स्नैपर बताता है कि मैंने शुरुआत से ही लाइव स्ट्रीम चालू कर रखी थी। ये दोनों चोर शहर के हिस्से में फेमस हैं। ये हमारे लिए बहुत अच्छा मौका है, हम इससे खूब सारे पैसे छाप सकते हैं। स्नैपर की बात सुनकर हॉबिन लड़ने के लिए अपना मन बना लेता है और अपने व्यूअर से कहता है, अब शुरू होती है viral hit की लाइव स्ट्रीम। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।